हेलो एवरिवन कैसे हो आप लोग तो आज की इस वीडो पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ कैसे आप कैपकट एप में वीडियो एडिटिंग कर सकते हो ये वीडो अस्पेसली इन लोगों के लिए है जो लोग इंस्टाग्राम पे रील वीडो जो बनाते हैं सो ये एक कम्प कैपकट एप में तो आपके पासे कैपकट एप होना चाहिए अगर आपके पासे कैपकट एप नहीं है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो कैपकट एप के बारे में जानने के लिए एंड इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हु आप भी इसे यूज कर सकतो अच्छे से वर के करता है ठीक है उसके बाद connect के उपर क्लिक करके आपको connect करना है मतलब सबसे पहले आपको VPN से connect हो जाना है उसके बाद आपको अपने CapCut को open करना है कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा देन new project के उपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर अपने वीडियो को आपको selected करना है जिसे आप edit करना चाहते हो जैसे कि मैं यहाँ पे इस वाली वीडियो को edit करने वाला हूं तो इसे मैं select कर लेता हूं उसके बाद create के उपर click कर देना है तो आपका जो video होगा वो यहाँ प इसे हम एडिट करेंगे और इसे बहतरीन बनाने वाले ठीक है तो एडिटिंग में आपको बिल्कुल बेसिक से लेकर एड़ वांस तक बताने वाला हूं से वीडियो को बिल्कुल भी असकेव अप मत करना सारा चीज आपको समझा जाएगा बिल्कुल सिंपल वे में मैं आपको बताने वाला हूं ठीक है तो अज स्टार्ट करते हैं अपने सबसे बीसिक एंड इंपोर्टेंट से जो की है स्लो मोशन अगर आप अच्छे तरीके से कर लेते हो तो आपके वीडियो 10x से बेटर हो सकती 10 गुना अच्छा आपका वीडियो हो सकता है तो स्लो मोशन सही तरीके से कैसे किया जाता है मैं आपको दिखाता हूं आपको अपने वीडियो को पर क्लिक करना है फिर यहाँ पर आपको एक का के brand दीखेगा इसके पर आप क्लिक कर देना फिर आपको यहांपे एक कर पका पर क्लिक कर देना है फिर यहांपे का सारा को करव का प्रीशट देखना प्रहंद लेगा तो इनमें आपको ज्यादा ध्यान नहीं देना क्योंकि यह उतने यूज़ वाले हैं ने ठीक है आपको सिम्प्ली से कस्टम के उपर क्लिक कर देना फिर एडिट का अप्शन मिलेगा इसके ऑपड़ आप क्लिक कर देना अब आप यहाँ पे देख सकते हो आपको जस्ट वीड़ो को स्लो करने का मतलब वीड़ो बनाने का सारा टूल यहाँ पर मिल चुक अगर हम इसे पौइंट को नीचे करें तो आप यहां देख पायोगे वीडो यहां पे स्लो हो जारा है जहां पे हमने पॉइंट को नीचे किया वह आप विडो विलगुल विल्कुल स्लो हो जार है तो ये इसका simple सब working है तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप perfectly अपनी वीडो को slow motion कर सकते हो तो सबसे पहले तो आप अपनी वीडो को play करना and देखना कि कहाँ पे आप slow motion करना चाहते हो मतलब अपनी वीडो को कहाँ पे आप स्लो करना चाहते हो अगर आप अपनी वीडो को starting में slow करना चाहते हो तो starting में आपको जो point मिलता है इसे आप नीचे कर देना जितना आप नीचे करें को उतना slow हो जाएगा तो यहाँ पे आप अपनी वीडो को recording adjust कर लिना मैं यहाँ पे अपनी वीडो को recording adjust कर लिया ठीक है अगर आप अपने वीडियो के ending में कहीं पे slow करना चाहते हो जैसे कि last में तो यहाँ पे आप आके ज़स्ट इसे नीचे कर देना slow हो जाएगा ठीक है और अगर आपको कुछ ऐसे प्लेस पे slow करना है जहाँ पे point ही नहीं है जैसे कि यहाँ पे बीच में अगर आपको slow क करना चाहतो है तो यहाँ पिद्मक्ण कर दोगे तो यहाँ पर फिर यहाँ करना यहां पे यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट कर्व दिखाता है मलत कि यह वाला फास्ट होना चाहिए उसके बाद फिर से सकेंड वाला जो पुएंट है उसे आप थोड़ा नीचे रखना स्लो करना फिर इसे पुएंट को थोड़ा से उपर कर देना ठीक है तो इस तरीके से करके आप यहां पर कर बना लो तो होगा यह कि कहीं पर आपकी वीडियो स्लो होगी कहीं पर फास्ट होगी कहीं स्लो होगी कहीं फास्ट होगी तो देखने में काफी कम माल के लेगा जिसे कि आप देख सकती हो ठीक तो आप इस तरीके से भी कर बना सकती है तो बाकी आपका मन अगर आपको दूसरे तरीके से बनाना है जहां slow करना को वहां नीचे कर दना जहां fast करना को आप ऊपर कर सकती हो अब उसके बाद इसे smooth करने के लिए आपको यहां पर make it smoother का option मिलता है इसके अबर क्लिक करके बेटर क्वालीटि को आपको सेलेक्ट कर लेना ठीक है इसे सलेक्ट घरके आपको डन कर देना है एंड यहाँ पर आपका slow motion हो चुका है बिल्कुल अच्छे तरीके से यह processing हो रहा है यह complete हो जाएगा दिन आपको slow motion यहाँ हो जाएगा ठीक है तो इस तरीक सा आप अपनी वीडियो में perfectly slow motion कर सकती हो तो slow motion यहाँ पर हो चुका है अब इसके background को DSLR जैसा blur करना हम सीखेंगे तो वीडियो की background को DSLR जैसा कैसे blur किया जाता है मैं आपको दिखाता हूँ आपको सिंपली से यहाँ पर effect वाले option को पर आजाना है देन काफी सारे options आएंगे तो इनमें आप वीडियो effect को पर click कर देना फिर यहाँ पर आपके सामने फिर से काफी सारे options effect वगरे आजायेंगे तो आप यहाँ पर scroll करना एंड यह lens वाले category में आप आजाना ठीक है यहाँ पर आजाने के बाद आपके सामने एक galaxy blur का option दिखेगा जैसे कि आप यहाँ देख सकते हूँ तो इसके उपर आप click कर देना इसके उपर click कर देने से आप देख सकते हूँ वीडियो का background जस्ट DSLR जैसा blur हो गया है मैं आपको done करके देखा देता हूँ आप यहाँ देख सकते हूँ यह before और यह after DSLR जैसा blur हो चुक है वो भी सिर्फ एक click में और ऐसा नहीं किधर यह road वगरा भी blur कर दिया नहीं सिर्फ background को ही blur किया है जो जैसा DSLR में होता है ठीक है तो इस तरहीं से आप बलर कर सकते हो अब इस बलर को आप और बहतर बना सकते हो कस्टमाइज करके कैसे किया जाता है मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ पर adjust का option मिल रहा है इसको पर आप क्लिक करना फिर intensity को आप यहाँ से कम या फिर ज्यादा कर सकते हो कम करोगे तो यहाँ पर blur effect कम हो जाएगा आप यहाँ से ज्या जैसे कि इसे increase करें तो glow जादा कर रहा है कम करें तो कम तो इसे में 80 का सपस रख देता हूँ फिर done कर लेता हूँ आप अपने recording adjust कर ले ना जैसे आप की यूड़ में सही लगे अब इस effect को पूरे वीडो को पर apply करने के लिए जस्ट यहाँ से इस तरीक से आप स्क्रॉल कर तो आप देख सकते हूँ पूरा वीडो जो है उसका background blur हो चुका है लेक आप यहाँ देख सकते हूँ ठीक है तो वीडो का background blur भी हो चुका है अब हम यहाँ पर देखते हैं कैसे आप अपने वीडो को color gate कर सकते हो and literally color getting काफी जादा important है जिसकी मदद से आप अपने वीडो मे जान डाल सकते हो चार चान लगा सकते हूँ ठीक है तो color getting करने के लिए आपको simply सा अपने वीडो को पर click करना है फिर यहाँ पर आपको scroll करना है and एक adjust का option आपके सामने आएगा इसके ओपर आप click कर देना फिर यहाँ पर brightness and exposure की मदद से अपने वीडो का light को adjust कर सकते हो जैसे कि आप यहाँ पर बैटनेस को पर click करके इसे increase कर दो तो light increase हो जा रहा है decrease करोगे तो decrease हो जागा so जितना आपको suitable लगता है उतना आप यहाँ पर adjust कर देना जैसे कि मैं यहाँ पर exposure को थोड़ा सा increase कर दिया और यहाँ पर brightness को थोड़ा सा decrease कर दिया तो आप अपने वीडो को according adjust कर लेना उसके बाद यहाँ पर आपको saturation का एक option मिलता है इसे आप यहाँ पर अपने colors को adjust कर सकते हो लाइक इसको पर click करके आप increase करोगे तो यहाँ पर आपकी वीडो की colors जो है वो अच्छे तरीके से highlight हो जाएंगे जैसे कि आप देख पार और आपकी वीडो देखने में क color grading कर सकते हो आपको यहाँ पे HUE saturation and luminous का option मिलता है ठीक है और यहाँ काफी सारे color मिलते है तो in में से किसी भी color को पर click करके आप यहाँ पर अपने वीडो को color grading कर सकते हो लाइक माइं यहाँ पर ग्रीन कर लेता हूँ फिर आपको यहाँ one or option मिलता है इसकी मदद से आप अप को पताईए ठीक है similarly आप यहाँ पर बाकी colors के साथ भी editing कर सकते हो मतलब की hue से color को change कर सकते हो and उसके पाद saturation से इसका color का intensity कम जादा कर सकते हो ठीक है तो जैसा आप adjust करना चाहो color gate करना चाहो आप यहाँ से कर लेना फिर आपको यहाँ पर done कर देना है ठीक है तो इस तरहीं से आप यहाँ पर color gate भी अपनी वीडियो को कर सकते हो अब एक काफी important चीज के बारे में आपको बताता हूं जो कि है effects आप अपने वीडियो के उपर effects apply करके अपने real video को काफी बहतर बना सकते हो 10x बेटर बना सकते हो ठीक है तो कैसे effects को apply किया जाता है मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पर आपको effect वाले option के उपर click करना है इसको पर आपको click करोगे तो आपको एक video effect का option मिलेगा इसके उपर आप click कर देना यहाँ पर click कर देने से आप देख सकते हो काफी सारे आपके सामने यहाँ पर effects आ जाएंगे starting में trending वाले section में आपको बहुत सारे trending वाले effects मिल जाएंगे जिसे कि यह sick effect देख सकते हो यह HDR effect आप यहाँ देख सकते हो एक यह वाले effect देख सकते हो जो के भी Instagram में काफी जादा trend में है तो जो भी आपको यहाँ से पसंद आ जाता है या फिर जो भी आप अपने video को पर apply करन ठीक है तो मैं आपको suggest करूँगा कि video के starting में अगर आपको कोई भी effect apply कर रहे हो तो आप यहाँ पर opening and closing में दाना क्योंकि यह especially opening मतलब कि starting के लिए ही बनाया गया है ठीक है जैसे कि आपको यहाँ पर hello blur का एक option मिलता है जो कि हर कोई use करे मतलब काफी सारे लोग इसे use कर रहे और भी काफी सारे आपको यहाँ effects मिलते इन में से किसे को use कर सकतो मैं starting में यह hello blur को रख देता हूं and done कर देता हूं तो आप देख सकतो यहाँ पर effect apply हो गया and हमारी video की starting काफी अच्छे लग रही देखने में ठीक है उसके बाद video के बीच में भी आप यहाँ पर effects को add कर सकतो and अपने video को और बहतर बना सकतो like shake effect, flash effect यह सब तो वह सब के लिए भी आपको यहाँ पर video effect को पर click कर देना है काफी सारे आपको यहाँ effects मिल जाएंगे night club में आप जाओगे तो shake effect, flash effect, step का effects आपको यहाँ पर मिलेगा तो इन में से जो आपको पसंद आएगा आप यहाँ से use कर सकती हो, जैसे के आप देख पारों, इन में काफी सारे कमाल कमाल के effects हैं, तो इन में से मैं यहाँ पर just vibration flash को use कर लेता हूं, जिसमें की shake effect और साथ ही में यहाँ पर flash effect भी मिल जाता है, तो दोनों चीजी एक ही साथ मिल ला है, तो इसलिए मैं इसे use कर लेता हूं, आपको जो पसंद लाएगा, आप उसे use करके done कर देना, ठीक है, दिन जितना दिर तक इसका duration आप रखना चाहते हो, आप यहाँ से कम ज्यादा भी से कर सकते हो, लाइक मैं इसे just यहाँ पर रखना चाहता हूं, तो इतना duration इसका कर देता हूं, ठीक है आप देख सकते हूं, यहाँ इस टेप का, जो कि आपने इंस्टाग्राम में नूटीस भी क्या होगा, इस टेप की इफेक्ट बहुत सारे वाइरल हो रहें, यह आई वाला भी आप देख सकते हूं, और भी यहाँ पर यह सब जो इफेक्ट हैं, इन्हें भी आप अपने व्योड़ो को परपलाए कर सकते हो, देख पारू, काफी सारे न्यू न्यू वाले आपको यहाँ पर इफेक्ट मिल जाते हैं, यहाँ आप देख सकते हो, ठीके, मतलब कि जो ट्रेंडिंग में आप इंस्टाग्राम पर देखते हो, वो सारा यहीं से एडिट किया जाता है, यहीं सब इफेक्ट वाल आपको इसमें मिल जागा, अब जो आपको पसंद आएगा, आप उसे यहाँ से यूज कर लेना, एंड डन कर देना है, फिर जितना डूरेशन रखना चाहते हो, रखके, जस्ट आपको यहाँ से बैक कर देना है, आपको वीडो बनके एडिट हो चुका है, ठीके, अब उसक में इतना भी म्यूजिक होगा, उस सारा यहाँ आजाएगा, जो आप यूज करना चाहूँ से आपको सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद अगर इसका डूरेशन जादा है, तो आप यहाँ पर लास्ट में आके इसको पर क्लिक करके, इसे डिलीट कर देना, तो आप देख सकते हो, आपका वीडो कम्प्लिटली रेडी हो चुक है, अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए हाई क्वालिटी में, आप यहाँ पर थाउजन टेटी को पर क्लिक करना, और यह सभी को आप इंक्रीज कर देना, उसके आपने नेक्स्ट वाल वीडो में, तब तक के लिए बाई बाई